हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? तो बच्चों आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक बहुत ही स्पेशल और बहुत ही शानदार सेशन, जिसका कई दिनों से हम लोग वेट कर रहे थे और कई दिनों से उसके बारे में मैं अपनी रिसर्च जारी रख रहा था। काफ़ी मेहनत के साथ बच्चों मैंने उसको तैयार किया है आप लोगों के लिए। तो आज का सेशन है बच्चों block strategy to score 90% से ज़्यादा आपके एग्जाम में NEET, JEE, ट्वेल्थ बोर्ड और इन एग्जाम्स के अंदर आप 90% से ज़्यादा स्कोर कैसे कर सकते हैं, खास करके NEET और JEE की हम बात करेंगे इसके अंदर। तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये सेशन। क्यों? क्योंकि भाई सिलेक्शन तो चाहिए, रैंक भी चाहिए, दोनों आएंगे तभी हमारा उद्धार होगा। तो भैया बहुत ज़रूरी है कि हमारे पास कुछ प्लानिंग हो, हमारे पास कुछ स्ट्रेटेजी हो। आने वाले 2 महीने, 3 महीने, 1 महीने के अंदर अंदर हमारे पास कुछ ना कुछ एक ऐसा अमाउंट ऑफ कंटेंट हमारा ऐसा इस तरीके से तैयार हो जाए कि हम एग्जाम में बेस्ट करके आए। ठीक है, तो बच्चों आज का सेशन उन सभी बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि कई दिनों से मुझसे ये पूछ रहे हैं कि सर आने वाले 3 महीने, आने वाले 1 महीने के अंदर, जैसे JEE वाले बच्चों के एग्जाम मार्च के आसपास हैं और NEET वाले बच्चों के एग्जाम 3 महीने बाद होने हैं, तो सर हमें इतने कम ड्यूरेशन में ज़्यादा से ज़्यादा बेस्ट कैसे करके दें, किस तरीके से हम अपनी तैयारी को बेस्ट करें और हमारा सिलेक्शन पक्का हो जाए। तो बेटा मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूं, अगर आपने इस Block Strategy को फॉलो कर लिया तो आपका डेफिनेटली सिलेक्शन तो होगा ही होगा, अच्छे रैंक के साथ होगा। लेकिन बेटा एक बात ध्यान रखना, इसे आपको मस्ट मस्ट मतलब कि करना ही है, चाहे कुछ भी हो जाए इसे फॉलो करना ही है। अगर ये दिमाग में रख करके चलोगे तो डेफिनेटली हमारी रैंक भी आएगी और हमारा सिलेक्शन भी होगा। लेकिन अगर आपने स्टार्टिंग के 2 दिन 4 दिन इसको फॉलो किया और फिर अगर आपने फॉलो करना छोड़ दिया तो इतना सब कुछ एफर्ट लगाने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। तो बेटा प्लीज़ आपके लिए बहुत मेहनत करके तैयार किया है ये पार्ट, आप इसको वेस्ट ना करना। तो ये मेरा स्ट्रेटेजी का पार्ट है, ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये मेरी तरफ से है। आप चाहें तो आप कोई और स्ट्रेटेजी बनाएं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मैं जिस चीज़ को फॉलो कर, करता हूं, मुझे जो लगता है आपके लिए बेस्ट होगा वो आपके लिए यहाँ पे मैं लेके आया हूँ। और डेफिनेटली ये वाला जो आपका सेशन है ये आपके एग्जाम में आप मान के चलिए 50 से 100 मार्क्स डेफिनेटली आपको, आज आप जिस स्टेज पे हो ना उस स्टेज से आपको 50 से 100 नंबर ज्यादा ही ला करके देगा। तो आप तो खुश हो जाइए भैया, अगर हमारे आज जो आने वाले हैं उसकी तुलना में 50 से 100 नंबर अगर ज्यादा आते हैं तो भैया हमारे तो बल्ले बल्ले हो गए, हम तो यही चाहते हैं। मान लो किसी के 550 नंबर आ रहे होंगे 70 नंबर और आ जाए तो भैया हमारा तो सिलेक्शन हो जाए NEET में। या मान लो किसी के JEE मेंस के अंदर मान लो 80 मार्क्स आ रहे हैं, 80 की जगह मान लो 120 आ गए, तो भैया उसका तो फायदा ही है, बढ़िया ही। तो बेटा ये Block Strategy डेफिनेटली आपको 50 से 100 नंबर आपको ज्यादा ला करके देगी। तो बेटा इसमें कुछ एक दो पॉइंट है मैं आपको बता देता हूँ। <clears throat> Block Strategy क्या है उस पर जाने से पहले मैं आपको एक चीज बता देता हूँ। इसमें मैं आपको डे वाइज प्लान बताऊंगा। Day wise plan, day wise मतलब कि मैंने छोटे छोटे मतलब कुछ बल्क ऑफ सेट बना रखे हैं, मतलब कि स्टार्टिंग के 10 दिन का, फिर अगले 10 दिन का, फिर अगले 10 दिन का, या स्टार्टिंग के 5 दिन का, फिर अगले 5 दिन का, फिर 5 दिन का, ऐसे कुछ डेज कंबाइन करके मैंने ब्लॉक बना रखे हैं। तो एक ब्लॉक आपको एक पूरा सेक्शन कुछ दिन में तैयार करके देगा, दूसरा ब्लॉक आपको पूरा सेक्शन कुछ दिन में तैयार करके देगा, तीसरा ब्लॉक अगले कुछ दिन में आपको सेक्शन तैयार करके देगा। ब्लॉक बना बना करके जब आप पढ़ाई करोगे ना तो आपका जो स्कोर है वो अपने आप बूस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया बच्चों, मैंने आपके इस पूरे इंटायर केमिस्ट्री को बेटा मैंने 7 ब्लॉक में डिवाइड कर दिया। 7 ब्लॉक देख सकते हो आप यहाँ पे, ये पहला ब्लॉक, ये दूसरा ब्लॉक, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठा ब्लॉक और ये सातवां। टोटल 7 ब्लॉक हैं जिसमें मैंने केमिस्ट्री को डिवाइड कर दिया। अगर आपने इन ब्लॉक को फॉलो करते हुए आपने स्टडी की इन 7 ब्लॉक के अकॉर्डिंग, मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं आपका 50 टू 100 मार्क्स डेफिनेटली इंक्रीज होगा, 100%। लेकिन जरूरी है कि भैया हम अपने आप को इसके लिए तैयार कर लें। तो या तो आप मेरा ये जो तरीका है इसको फॉलो कर दो, जो मैं अपने टाइम में फॉलो करता था, मुझे काफी बेनिफिट हुआ, या फिर आप अपने हिसाब से कोई स्ट्रेटेजी बना लो। तो बेटा देखो, मैंने कुल 7 ब्लॉक बना रखे हैं, ये मैंने आपको बता दिया। इन 7 ब्लॉक को मैं एक एक करके आपको बताता हूँ, बता देता हूँ कि आपको कैसे फॉलो करना है। जैसे मान लीजिए कोई बच्चा NEET की तैयारी कर रहा है, ठीक है, अब NEET की तैयारी कर रहा है तो उसके पास मैं दोनों बताऊंगा, NEET और JEE दोनों के हिसाब से बताऊंगा। मान लो कोई बच्चा NEET की तैयारी कर रहा है, NEET से स्टार्ट करते हैं, तो डेफिनेटली NEET का हम 70 डेज का प्लान लेकर के चल रहे हैं। मैं यहाँ पे आपको NEET के लिए 70 डेज का प्लान बता रहा हूं और JEE के लिए एक महीने में एग्जाम है तो आप ये मान लो 25 टू 30 डेज का प्लान है उसके लिए, लेकिन इसको आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। तो JEE वालों के लिए टाइम बहुत कम है क्योंकि उनके एग्जाम नजदीक है, NEET वालों के लिए टाइम ज्यादा है, उनके एग्जाम थोड़े से दूर है। तो NEET के 70 डेज का प्लान और JEE के लिए 30 डेज का ये मेरे पास प्लान है, जो कि आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। <clears throat> चलो तो हम आते हैं सबसे पहले NEET वाले बच्चों के लिए। NEET वाले बच्चों का देख लेते हैं। मैंने भैया सबसे पहले ब्लॉक 1 बना रखा है। मैंने कोशिश की है कि आपका 12th का जो सिलेबस है वो पहले कवर हो जाए ताकि ट्वेल्थ के जितने चैप्टर्स पहले कवर होंगे तो आप बोर्ड एग्जाम को भी अकॉर्डिंगली फोकस कर पाओगे। और मैंने कोशिश की है कि इलेवेंथ के कुछ टॉपिक्स, इलेवेंथ के चैप्टर्स थोड़े बाद में, तो अकॉर्डिंगली मैंने मैनेज किया है इस सेक्शन को। मैंने पूरी कोशिश की है कि भैया आपका ट्वेल्थ का पार्ट यहाँ पे ज्यादा हो। जैसे कि आप देख सकते हो पहले ब्लॉक में सॉलिड स्टेट है, ठोस अवस्था। अब कई बच्चे बोलेंगे सर इंग्लिश में लिखा हुआ, मैं हिंदी भी करके बता देता हूँ। ठोस अवस्था, विलयन, वैद्युत रसायन और ये इलेवेंथ का है। तो तीन चैप्टर आपके यहाँ पे जो है ना, ये तीन चैप्टर आपके यहाँ ट्वेल्थ के हैं। सॉलिड स्टेट, ठोस अवस्था, विलयन और विद्युत रसायन, ये तीन चैप्टर आपके ट्वेल्थ के हैं। तो मेजर पार्ट मैंने यहाँ पे ट्वेल्थ का लिया है ताकि ट्वेल्थ आपका पहले प्रिपेयर हो जाए। और साथ ही साथ इस ब्लॉक के अंदर रेडॉक्स केमिस्ट्री और मोल कॉन्सेप्ट, ये दो मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा दो इलेवेंथ के चैप्टर्स भी मैंने ऐड कर लिए हैं। <clears throat> तो बेटा अगर मान लो आप 70 डेज का प्लान तैयार करना चाहते हो, NEET वाले बच्चे 70 डेज का, तो मैंने क्या किया, मैंने जो सेवन ब्लॉक है ना, इन सेवन ब्लॉक को बेटा मैंने 10-10 दिन के सेक्शन में डिवाइड कर दिया है। मैंने 10 डेज इस ब्लॉक को, 10 डेज इस ब्लॉक को, 10 डेज इसको, 10 डेज इसको, 10 डेज इसको, ऐसे टोटल 70 डेज हो जाएंगे आपकी। तो ये 10 डेज 50, ये 10 डेज और ये 10 डेज। तो ये NEET वाले बच्चों के हिसाब से मैंने प्रिपेयर किया है। तो स्टार्टिंग के 10 दिन में जो NEET के बच्चे हैं वो इन 5 चैप्टर को पूरी तरह से एकदम बढ़िया से तैयार कर लें। अब इन 5 चैप्टर को भी तैयार कैसे करना है, आप देख सकते हो यहाँ पे 1 2 3 4 टोटल फाइव, फाइव चैप्टर्स हैं। 5 चैप्टर्स है मतलब कि ऑन एन एवरेज में हर एक चैप्टर को एवरेज बोल रहा हूं, दो दो दिन देने के लिए रेडी हूं। अगर हर एक चैप्टर को मैं टू टू डेज दे दूंगा तो भैया मेरा ये 10 दिन का जो टारगेट है वो पूरा हो जाएगा। तो आपको इसी तरह से हर ब्लॉक के अंदर आने वाले चैप्टर्स को 10-10 दिन देना है और हर एक चैप्टर को दो-दो दिन यहां पर आपको डिवोट करना है, उसको समर्पित करना है। हर एक चैप्टर के भी दो पार्ट हैं, पहला दिन थ्योरी, दूसरा दिन प्रैक्टिस। सुनना बेटा, एक चैप्टर के लिए दो दिन, पहला दिन थ्योरी, दूसरा दिन, पहला दिन थ्योरी, दूसरा दिन प्रैक्टिस क्वेश्चन। इसमें भी first day theory, second day practice question, first day theory, second day practice question, first day theory और सेकंड डे प्रैक्टिस क्वेश्चन। तो आप टोटल 10 डेज का इस तरह से प्लान कर सकते हो। 5 चैप्टर आपकी स्टार्टिंग के 10 दिन में बढ़िया से तैयार हो जाने चाहिए। सिमिलर वे में सेकंड ब्लॉक के अंदर आपको atomic structure, periodic table, chemical bond, halo alkane और हेलो एरिन, इसमें मैंने ट्वेल्थ का एक ही चैप्टर रखा है क्योंकि मैं चाहता था कि आपका एटलीस्ट बेसिक पार्ट यहाँ पे एक बार तैयार हो जाए ताकि आप ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और उसके बाद आने वाले ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जो चैप्टर्स हैं उनको अच्छे से पढ़, पढ़ पाओ।
ठीक है, तो ये सेकंड ब्लॉक है आपका। इसी तरह से अगर JEE के बच्चों की बात करूं तो JEE के बच्चों के पास में जो 30 डेज है, तो 30 डेज को 7 डेज के हिसाब से हम डिवाइड करके इन ब्लॉक केमिस्ट्री, इस Block Strategy को फॉलो कर सकते हैं। तो seven day, seven block, seven block है मेरे पास JEE के अंदर, JEE के लिए भी 7 ब्लॉक्स हैं और 30 डेज की स्ट्रेटेजी, तो 30 डिवाइडेड बाय 7 मतलब कि आप एक ब्लॉक को 4 दिन के अंदर तैयार करेंगे। तो 1 ब्लॉक आपका JEE की है तो आपका 4 डेज में तैयार होना चाहिए, और अगर आप NEET के हैं तो 10 डेज में आपको फॉलो करना है। तो हर एक ब्लॉक को आप 10-10 दिन में तैयार करें, NEET के बच्चे हैं तो, और आप JEE के हैं तो आप 4-4 दिन में इसको प्रिपेयर करें। <clears throat> तो इस तरह से बच्चों आप देख सकते हो ब्लॉक बना रखे मैंने। अगर आपने एक ब्लॉक को पर्टिकुलर उस टाइम में कवर कर लिया तो डेफिनेटली आपको एग्जाम में फॉलो होगा। आप इसी पे स्टिक रहें, इसको आप फॉलो करते जाएं। ये मैंने बहुत सोच समझ करके बनाया है, क्योंकि मैं चाहता था कि आप जब ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक स्टार्ट करें तो ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक स्टार्ट करने के लिए आपके पास में इलेवंथ के कुछ बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। अगर इलेवंथ के बेसिक्स अगर क्लियर हैं, पीरियोडिक टेबल और केमिकल बॉन्डिंग, तो हमारा ट्वेल्थ का ऑर्गेनिक बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो हेलो एल्केन मतलब कि ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक तभी अच्छे से पढ़ पाएंगे जब हमारा इलेवंथ का बेसिक अच्छा हो। <clears throat> साथ ही साथ तीसरे ब्लॉक में आप देख सकते हैं chemical kinetic, alcohol, phenol, ether, carbonyl compound और एमीन। ये बड़ा सेक्शन है, बट इसमें आप 10 दिन में आप इसको तैयार कर सकते हैं, NEET के हैं, और 4 दिन आप देंगे अगर आप JEE के बच्चे हैं तो। Polymer, surface chemistry, metallurgy, P block element, ये आपका ब्लॉक नंबर 4। और ब्लॉक 5 मैंने रखा है GOC, D and F block, coordination और हाइड्रोकार्बन। ठीक है, तो इस तरीके से आप ब्लॉक बना बना करके आप इनको प्रिपेयर कर सकते हैं। एक साथ सब कुछ पढ़ने जाएंगे, सारा एक साथ आपके सामने, तो कंफ्यूजन बढ़ जाएगा। सिक्स्थ ब्लॉक में आप biomolecule, chemistry in everyday life, thermodynamics, ऊष्मागतिकी और इक्विलिब्रियम, इसको आप अच्छे से पढ़ लें। और सेवंथ ब्लॉक जो है उसमें आपको ये एलिमेंट, ये चैप्टर्स कवर करने हैं। सेवंथ ब्लॉक के अंदर आप देख सकते हो मैक्सिमम चैप्टर मैंने इलेवंथ क्लास के रखे हैं। एस ब्लॉक, पी ब्लॉक का 13 14 ग्रुप, हाइड्रोजन, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री और स्टेट्स ऑफ मैटर। तो ये आपको लास्ट में तैयार करना है। इसका वेटेज भी है, उतना ज्यादा नहीं, बट हाँ लास्ट में हम इसको देखेंगे ताकि हमारा ट्वेल्थ का पोर्शन पहले ही कवर हो जाए। तो बेटा ये Block Strategy है, अलग अलग मैंने ब्लॉक बना बना करके आपको डे वाइज स्टार्टिंग के 10 दिन में, फिर अगले 10 दिन में, फिर अगले 10 दिन में, अगले 10, अगले 10 दिन, इनको अगले 10 डेज, 70 डेज तक अगर आपने ये फॉलो कर दिया, या आपने JEE के बच्चे हैं तो आपने 30 डेज तक इसको फॉलो कर दिया, तो मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूं आपके 50 टू 100 मार्क्स इजीली बूस्ट हो जाएंगे। लेकिन ध्यान रखें, एक दिन अगर आपका थ्योरी का है तो एक दिन आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन का होना ही चाहिए, किसी भी दिन आपको गैप नहीं करना है।
अगर आप JEE के बच्चे हैं, चार चार दिन आपको एक ब्लॉक तैयार करने में चार दिन चाहिए, तो चार दिन में आप एक चैप्टर को एक दिन में पूरा तैयार करेंगे। एक ही दिन में आप प्रैक्टिस क्वेश्चन भी करेंगे, उसी दिन आप थ्योरी पढ़ेंगे अगर आप JEE की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आपके पास टाइम बहुत कम है। ठीक है, तो बेटा आ, ये आपके सामने कंप्लीट एक स्ट्रेटेजी का पार्ट मैं लेकर के आया हूँ। प्लीज इसको स्ट्रिक्टली फॉलो करें तो हम बहुत अच्छा कर सकते हैं। या तो आप मेरे प्लान पे चले जाइए या फिर आप अपने प्लान को फॉलो करिए, आपका कुछ स्ट्रेटेजी का प्लान बनाइए। <clears throat> क्लियर? तो अकॉर्डिंगली <coughs> पढ़ेंगे तो आप, <coughs> आपको बहुत बेनिफिट होगा। ठीक है, चलिए, तो ये सारी बातें थी जो कि मुझे आपको बतानी थी। आ, इसमें एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखें बेटा, आपको इसमें एक दो पार्ट आपको दिमाग में बिठा करके रखने होंगे। आपको इसमें बिल्कुल भी एक भी दिन का आपको गैप नहीं लेना है। कॉन्टिन्यूसली हमारी हर एक दिन जो चैप्टर्स हमने प्लान कर रखे हैं उनको हमको अकॉर्डिंगली प्रिपेयर करना ही करना है। अगर आपने अपने रूटीन में गैप कर दिया, किसी दिन बीच में आप कहीं बाहर फैमिली को मिलने चले गए, मतलब कजिन को मिलने चले गए, दोस्तों को मिलने चले गए, कहीं और चले गए, तो भैया हमारा ये जो स्ट्रेटेजी है वो पूरा बिगड़ जाएगा। तो स्ट्रिक्टली फॉलो करना है इसको बेटा, ठीक है। चलिए, और बाकी एग्जाम के लिए आपको बेस्ट ऑफ लक। इसको बढ़िया से फॉलो करें, स्ट्रेटेजी को फॉलो करें, डेफिनेटली आपका अच्छा होगा। चलिए बच्चों, तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे किसी और सेशन में। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आपको इसे फॉलो करने के बाद कैसा लगता है, क्या आपको लगता है कि इसको फॉलो करने से आपको बेनिफिट हो सकता है? अगर यस तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आज के लिए इतना ही बच्चों, बेस्ट ऑफ लक।